दोस्तो नमस्कार मैं हूँ जै और आप देख रहे हैं जैस्तनियूज महराष्ट में सिवसेना के सांसा संजे राउद और आदित ठाकरे की वज़ा से चोरी करने को लेकर अभी अभी एक बहुती बड़ी अपडेट आ रही है और इस केस में जो है कारवाई भी की गई है जैसा कि आप सब को पता ही होगा पिछले कुछ टाइम से लगातार महराष्टा में उधो ठाकरे को काफी बड़े जटके लग रहे हैं कभी उनके मंतरी और कभी उनके नेताओं के खिलाप में कोई न कोई बड़ी कारवाई की जा रही है लेकिन अब इनी सब चीजों के बीच में एक बड़ी अपडेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि सिउसेना ने सनिवार को न्यू सूबेदार ले आउट में तान्हा पोल्या का आउजन किया था इस मौके पर मुख रूप से युवा सेना प्रमुक और गूर मंतरी बिधायक आधि ठाकरे मौजूद रहे इस कारिकरण में बिजली चोरी होने और इसका वीडिओ सोशल मीडिया पर वाइरल होने पर महावित्रन ने दंदात्मक कारवाई करते हुए मंदक सजावत के ठेकेदार से 9760 रूपीज का जुरमाना वसूला है इस गटना का वीडियो सोसल मीडिया पर वारल हो गया वीडियो में कारकरम के लिए मंच के पीछे लगी बिजली के खम्मे से बिजली चोड़ी करते हुए दिखाई दे रहा था वीडियो में देखा जा सकता है कि दो बिजली की खम्मों के बीच तार लगा कर बिजली ली गई थी इस गटना को लेकर पुलिस ब्यवस्ता से लेकर प्रसासनिक ब्यवस्ता सतर्ख थी हाल की बिजली का खुलासा होने के बाद हैरानी जेताई जा रही है वीडियो वारल होने के बाद इस पे कारवाई की गई है और इसमें 9,760 रुपे का जो जुर्माना वसूल किया गया है इस मामले में मंदक सज्जा के ठेकेदार मनुहर बंटे के खिलाप में दंडात्मक कारवाई करते हुए 9,760 रुपे जुर्माना वसूल किया गया है कुछ महीने पहले सिउसेना नेता संजे राउत नागपूर के गजा नगर इलाके में एक बैठक की थी तब भी पता चला कि बैठक के लिए पास के एक पोल से बिजली चोरी की गई थी उसके बाद महा वित्रण ने आयोजो को पर जुर्माना लगाया था राजनीतिक और समाजिक आयोजनों में नियमित रूप से तारों को काट कर बिजली की चोरी की जाती है अब जब यह मामला सामने आया है तो संबंदित चोर पर जुर्माना लगाया गया है इस से पहले इस तरह के घटना कई बार और भी पबलिक के सामने आ चुकी है लेकिन फाइनली इस बार कारवाई की गई है और ठेकेदार से 9760 रुपे जुर्माना भी वस्वूल किया गया है आपका क्यों ओपिनियन है इस पर आपना ओपिनियन कमेंड बॉक्स होता है और वीडियो के जाशादा सेयर करें